बिग बॉस OTT का आगाज हो चुका है और आगाज जिस तरीके से हुआ है भाई कंटेश्टन दिन बदिन बहुती ज्यादा भापे कुछ करने का प्रयास कर रहे है घर के अंदर क्योंकि इनके पास है सिर्फ 6 हपते लेकिन इनी 6 हपतों के बीच लोगों को ये जानना है कि कौ किस जगह पे स्टैंड कर रहा है तो मैं नीचे से शुरुआत करूंगा सबसे नीचे से यानि कि 13 नंबर के अगर बात की जाए तो मूज जटाना जी है मासुम सी एक चोटी सी क्यूट लड़की जो है अभी फिलहाल नंबर 13 पे अब इनका गेम अभी तक देखने को नहीं म बात कि जए तो पोप्लरेटी पोल में नंबर 12 पे आते हैं निशान बट और आगे जाना पड़ेगा नंबर 11 के अगर बात के जाये तो निशान के ओपर है वहांपे नेहा भसीन नेहा भसीन अपनी पोप्लरेटी की वज़ा से वहाँ पे है जो गाने गाती है बाज रेदा पे है उर्फी जावेद, उर्फी जावेद एक अलग तरीकी की गल है, चूटी सी गल है और बहुत सारी चीज़ा घर के अंदर करती है, चुलबुली हम कह सकते हैं, तो फिलाल उर्फी जावेद है नंबर दस पे, नंबर 9 की अगर बात की जाए तो नंबर 9 पे है एक्चर करन ना था, जी हाँ, बहुत सालों के बाद ये फिर एक बार इंट्री ले रहे इस शो की जरीए लोग के सामने आ रहे हैं, अब और खुल के सामने आना पड़ेगा, बहुत ज्यादा कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि जिस तरीके से लोग इनको पसंद कर रहे हैं, 9 नंबर पे जी हाँ, इनको अब और ज्यादा वहाँ पे गर्मी दिखानी पड़ेगी और उसी तरीके की एनरजी रखनी पड़ेगी, ज्योंकि पहली बार जो करेक्टर रखते हैं, वो बाद में नहीं रखा जाकता है, ये मैंने रिव्यू में भी बताया था, नंबर साथ की बात की ज जाएगी इस तरे के कुछ वहाँ पर चीजी हो सकती है, क्योंकि इनकी पॉपिलरिटी बहुत ज्यदा है, नंबर शे की बात की जाएगी, तो रैपर, यानि कि मिलिंद गाबा है नंबर छे पे, और ये भी वहाँ पर ज्यादा वहाँ पे famous है क्योंकि इनके गाने बहुत ज शमीता शेट्टी है यहाँ पर नंबर पाच की हाला कि यह उपर होनी चाहिए इनकी पॉप्लाइलिटी ज्यादा होनी चाहिए लेकिन घर के अंदर कुछ खास करते हुए नेकिद नहीं दिख रही है और इसी वजह से नंबर पाच की पॉजिशन लिए शमीता शेट्टी ने नंबर चार की बात की जाए तो भाई जिनका असीम रियास के साथ कंपेर हो रहा है लेकिन कंपेर तो नहीं होना चाहिए तो यह है प्रतीक सहचपाल कुछ वहाँ पे अच्छे भी दिख रहे कुछ वहाँ पे गलत भी दिख रहे चलो देखते भाई इनका गेम तो मुझे पसंद आ रहा है आपकी क्या रहा है कमेंट सेक्षिन में आप जरूर लिख देना तो यह नंबर चार पे नंबर तीन पे वहाँ पे राकेश बापड़ जी आज हर किसी ने हर जो गर्ल है हर गर्ल ने इनको सिलेट किया था और यह थोड़े से सुलज्यों है कंटेस्टन या जिनको करण नात ने सिलेट किया था जोड़ी रिदीमा पंडित अभी भी घर में कुछ दिख नहीं रही है लेकिन रिदीमा पंडित की पॉप्लरेटी बहुत ज्यादा इसलिए नंबर दो पे स्टैंड करती है लड़की और नंबर एक किवात की जाए तो दिव्यागरवा है ये कही न कई फूटेज लेने के लिए वहाँ पर प्रतिक सेजपाल के पास जाती हुए वहाँ पर दिख रही है आप अगर बारी की से शोग को देखेंगे तो आपको ये सारी चीज़े नजर आएंगी सारे चीज़े रिव्यू में बताऊंगा लेकिन फिलाल ये थी वह बरेलेकर में बंदार आपके सामने आता ही रहूँगा तो जल से जल चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि कोई भी अपडेट जी हां कोई भी आपडेट आपने इस नहीं तो जल से जल वह सब्सक्राइब वाला बटन प्लीज दबाएं और साथिया आपका फेवरेट एक्ट राइडर्स अन्यवाद